Hello guys, welcome to another video of stock market. आज का हम लोग का टॉपिक है Cyient. और गाइस इस कंपनी का जून क्वार्टर का फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। यहाँ पे गाइस अनऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है कंपनी का जून क्वार्टर का, जो कि पेश हो चुकी है, और साथ में इसका लिमिटेड रिव्यू रिपोर्ट भी पेश हुआ है। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट पे। तो गाइस ये वाली पोर्शन जो है ये कंसोलिडेटेड पोर्शन है और ये वाली स्टैंड अलोन पोर्शन है, जो कि हम लोग दोनों कवर करेंगे और मिलियंस में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम की बात करें तो गाइस कंपनी का इस बार इनकम जो है one hundred sorry friend twelve hundred eighty three crore का है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में ट्वेल्व हंड्रेड थर्टी करोड़ का था और जून ट्वेंटी वन क्वार्टर में वन थाउजेंड एट्टी थ्री करोड़ का इनकम था। इस बार की इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर दोनों के कंपेयर में अच्छी खासी इस बार इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रहा है और गाइस इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही देखने को मिल रही है। प्रॉफिट की बात करें यहाँ पे 116 करोड़ का है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 154 करोड़ का था और जून को 21 क्वार्टर में 115 करोड़ का प्रॉफिट था। इस बार की प्रॉफिट में डाउन हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज हुआ है। गाइस प्रॉफिट में डाउन होने का रीज़न है यहाँ पे एक्सपेंस। कंपनी का इस बार एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ है, जो कि 1124 करोड़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंसेस हुई है, जिसके कारण कंपनी के प्रॉफिट्स में इस बार गिरावट आया। और एक्सपेंस जो हुआ इस बार गाइस यहाँ पे फिनांस ये सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पे डेप्रिसिएशन एमोर्टाइजेशन जो है यहाँ पे कंपनी का, उसमें बहुत ज़्यादा एक्सपेंस हुआ है। साथ में यहाँ पे अगर देखा जाए तो अदर एक्सपेंसेस भी कंपनी की बहुत हुई है। और अगर यहाँ पे गाइस एक और है यहाँ पे जो कि मटेरियल सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पे एम्प्लॉय बेनिफिट्स एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हुआ, जिसके कारण कंपनी के प्रॉफिट्स में थोड़ा सा गिरावट आया है। ईपीएस की बात करें ten point six three rupees का है, जो कि पिछले साल और पिछले क्वार्टर से सॉरी फ्रेंड्स पिछले साल से इस बार इंक्रीज है, लेकिन पिछले क्वार्टर से डाउन में देखने को मिल रहा है। गाइस कंपनी की परफॉर्मेंस यहाँ पे जो है सो मिक्स रिजल्ट है। यहाँ पे एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस के कारण जो है सो यहाँ पे प्रॉफिट्स में डाउन हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। स्टैंडअलोन रिजल्ट की बात करें यहाँ पे तो 537 करोड़ है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में 684 करोड़ था। जून 21 क्वार्टर में 416 करोड़ का इनकम था। तो गाइस यहाँ कंपनी का जो इनकम है quarter on quarter year on year दोनों में जो है यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज है। गाइस यहाँ पे जो सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पे जो मैंने प्रॉफिट बोला वो इनकम है गाइस, ये सभी इनकम है, ये वाली पोर्शन जो ये सारे इनकम है जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज हुआ है। प्रॉफिट की बात करें गाइस यहाँ पे कंपनी को जो प्रॉफिट निकल के आया है इस बार एट एटी थ्री करोड़ का प्रॉफिट है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में twenty eight hundred seventy four crore का प्रॉफिट था और जून ट्वेंटी वन क्वार्टर में नाइन्टी वन करोड़ का प्रॉफिट था। तो कंपनी का profit quarter on quarter year on year दोनों के कंपेयर में बहुत ज़्यादा इस बार डाउन होता हुआ देखने को मिला है। और प्रॉफिट्स में डाउन होने का रीज़न है गाइस यहाँ पे, जो कि सबसे बड़ा रीज़न है गाइस यहाँ पे प्रॉफिट्स में डाउन होने का, क्योंकि कंपनी का जो है सो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाली जो है अदर एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा इस पर लगा है, जिसके कारण कंपनी के प्रॉफिट से बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा है। तो गाइस अब ईपीएस में भी बहुत ज़्यादा डाउन होता हुआ देखने को मिला है कंपनी का सेवन पॉइंट सिक्स वन रुपीज़ का क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर दोनों पे जो है यहाँ पे डाउन फॉल में देखने को मिला, मतलब डाउनफॉल होती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पे गाइस सेगमेंट रेवेन्यू की बात करें तो सर्विसेज और डिज़ाइन एलईडी मैन्युफैक्चरिंग करती है कंपनी, जो कि डेटा आप लोग यहाँ पे रेवेन्यू किस सेगमेंट से कितना रेवेन्यू जनरेट करिए आप लोग देख सकते हैं, मिलियंस में नंबर्स है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट मिक्स रिजल्ट देखने को मिला है। तो अब हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो इस वीडियो को लेकर कमेंट बॉक्स में पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.